नमस्कार दोस्तों, ओनली फॉर हिंदी में आपका फिर से स्वागत है। इस वाले वीडियो सेक्शन में हम reverse forward star delta starter का पावर डायग्राम देखेंगे। अगर आप ये पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा, हम reverse forward starter दो तरीके से बनाने वाले हैं। तो इसका जो पहला वाला पार्ट था उसमें हमने कंट्रोल डायग्राम देखा था और इस वाले सेक्शन में हम पावर डायग्राम देखेंगे। और एक तरीका है उसका कंट्रोल डायग्राम थर्ड पार्ट में देखेंगे और पावर डायग्राम फोर्थ पार्ट में देखेंगे। तो ये वाला जो तरीका था उसमें चार कॉन्टेक्टर यूज़ करते हैं स्टार डेल्टा रिवर्स फॉरवर्ड के लिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने डायरेक्शन कॉन्टेक्टर यूज़ किया है रिवर्स और फॉरवर्ड के लिए, एक डेल्टा कॉन्टेक्टर यूज़ किया है और एक स्टार कॉन्टेक्टर यूज़ किया है। और आप यहाँ पे जो डेल्टा कॉन्टेक्टर देख सकते हैं उसका जो इनपुट है वो मैंने डायरेक्टली डायरेक्शन कॉन्टेक्टर के आउटपुट आउटपुट में से ही लिया है। तो यहाँ पे उसका एक ये डिसएडवांटेज है कि आपका जो डायरेक्शन कॉन्टेक्टर है उस पर लोड आता है, तो वो आपको ओवर साइज यूज़ करना पड़ेगा। तो ये हुई चार कॉन्टेक्टर की बात। तो आइए देखते हैं उसमें क्या हो जाता है। जैसे आप ऑन पुश बटन दबाएंगे तो आपका डायरेक्शन कॉन्टेक्टर चालू हो जाएगा, कोई भी डायरेक्शन कॉन्टेक्टर चालू हो जाएगा। उसके साथ आपका टाइमर और स्टार कॉन्टेक्टर चालू हो जाएगा। जैसे ही दस सेकंड के बाद आपका टाइमर छूट जाएगा और डेल्टा में चेंज ओवर हो जाएगा। तो ये एक तरीका हो गया हमारा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका जो सीधा आर वाई भी आ गया है वो रिवर्स के कॉन्टेक्टर में से डायरेक्टली मेरे मेरा मोटर के कॉन्टेक्टर मोटर के टर्मिनल तो चला चला गया है यहाँ से। और जो जो मेरा डेल्टा कॉन्टेक्टर को सप्लाई है वो डेल्टा कॉन्टेक्टर भी मेरा रिवर्स के कॉन्टेक्टर के आउटपुट में से ही चला गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जैसे ही मेरा ये डायरेक्शन चेंज करेगा तो ऑटोमेटिकली मेरा डेल्टा में भी मोटर का डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। तो ये उसका एडवांटेज भी हो सकता है और डिसएडवांटेज भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि हमारा डायरेक्शन कॉन्टेक्टर के किट पे ही लोड आता है। और एक तरीका होता है जिसमें हम पांच कॉन्टेक्टर यूज़ करते हैं, जिसमें हमारा एक रिवर्स का कॉन्टेक्टर होगा और रिवर्स का ही डेल्टा कॉन्टेक्टर होगा, एक फॉरवर्ड का कॉन्टेक्टर होगा और फॉरवर्ड का ही एक डेल्टा कॉन्टेक्टर होगा, और एक हमारा स्टार कॉन्टेक्टर होगा और एक टाइमर होगा। स्टार कॉन्टेक्टर यहाँ पे कॉमन होगा। तो ये वाला तरीका था। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे फेज सीक्वेंस भी आप चेक कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो रिवर्स डायरेक्शन में मोटर घूमेगी तो वहाँ पे क्या हो जाएगा कि हमारा ये यू वन और you to है, यहाँ पे दो फेज़ लग जाएगा, we one we to को दो फेज़ लग जाएगा और डब्ल्यू वन डब्ल्यू को दो फेज़ लग जाएगा। जैसे ही हमारा डायरेक्शन चेंज हो जाएगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है कि रिवर्स कॉन्टेक्टर जब चलेगा तो हमारा R phase, Y phase, B phase ऐसा रहेगा U one, V one, W one को, और डेल्टा में से हमारा U two, V two, W two को वाई बी आर ऐसा कनेक्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि एक वाइंडिंग को दो फेज़ आ जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ वो मैंने यहाँ पे भी दिखाया है। तो अब हम देखेंगे कि हमने यहाँ पे क्या किया है। हमने यहाँ पे क्या किया है कि डायरेक्शन कॉन्टेक्टर में से ही हमने ये आर और वाई को इंटरचेंज किया है, यानी जो भी आपका सर्किट होगा वो आर और वाई में इंटरचेंज हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये अभी फॉरवर्ड डायरेक्शन में मोटर चलेगा तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, आपका U one V one W one को आर वाई और बी कनेक्शन आ जाएगा और U two V two W two को आर बी वाई कनेक्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक वाइंडिंग को आपका दो फेज़ आ जाएगा। बहुत ही सिंपल था। तो इस तरीके से हम reverse forward star delta starter बना सकते हैं। तो डायग्राम आपको समझ आया ही होगा। वीडियो स्टॉप करके आप इसका कनेक्शन ठीक से देख लीजिएगा कि क्या कनेक्शन है, कि जैसे ही हमारा रिवर्स कॉन्टेक्टर के आउटपुट में से ही हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर का इनकमिंग गया है और वही हमारा मोटर टर्मिनल को गया है। तो अगर ये वाला वीडियो आपको पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलिएगा, इससे मुझे बहुत सारा सपोर्ट मिलेगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।